कि हाल चाल हेलो फ्रेंड्स स्वागत आप तब का अपने चैनल दिविश की पीडिया पे मैं हूँ आपका होस्ट अमित दोस्तों आज की जो वीडियो है यह काफी ज्यादा डिफरेंट है क्योंकि आज इस वीडियो में ना ही मैं 375 ml की बोटल दिखाऊंगा ना ही 180 ml की दिखाऊंगा ना ही 750 ml की दिखाऊंगा बलकि एक 2 लीटर वाली बोटल आज इस टेबल पे मैं आप सब के साथ शेयर करूँगा दोस्तों मैंने एक चीज नोटिस की है कि यूट्यूब पे 2 लीटर वाली बोटल के उपर जादा informative वीडियो नहीं है तो आज से मैं एक नई सीरिस की शुरुआत कर रहा हूँ जिसमें मैं सब भी 2 लीटर वाली बोटल को धीरे धीरे कवर करूँगा जी हाँ जितने भी brand market में आते हैं चाहे वो Royal Stag है चाहे वो Royal Challenge है चाहे Antiquity है जिनकी 2 लीटर वाली बोटल मार्किट में मिल जाती है दीरे दीरे कोशिश करेंगे उन सबको इस चैनल पे लेके आए और सबके बारे में information दे ताकि जो लोग 2 लीटर वाली बोटल बाय करना चाहते हैं उन लोगों को idea हो जाए कि बोटल कैसी है क्या features उसमें मिलेंगे क्यों उनको बाय करनी चाहिए और किन लोगों को उस बोट आज इस चैनल पे मैं लेके आया हूँ बोटल इतनी जादा हैवी है कि एक हाथ से पकड़ने में काफी जादा मुश्किल लगती है बहुत ही सुन्दर दिखती है बोटल तो सारी details जानेंगे कि ये कांच की बोटल है ये plastic की बोटल है बोटल पूरी कैसे दिखती है किन लुकुल भी detail review नहीं होगा क्योंकि already मैं इसका detail review कर चुका हूँ तो जो लोग detail review देखना चाहते हैं वो channel पे visit करके देख सकते हैं लेकिन जो लोग 2 liter वाली bottles के उपर information लेना चाते हैं वो इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं क्योंकि इसमें मैं सारी information उनके लिए provide तो चलिए start करते हैं आज की इस वीडियो को दोस्तों यह है शांदार दिखने वाली blender sprite की दो लीटर वाली bottle bottle बहुत जाला heavy है और बहुत जाला बड़ी है normal blender sprite की जो bottle आती है market से उससे दुगनी heavy और दुगनी बड़ी bottle है यह बिलकुल यह reason यह है कि इसकी heaviness का यह जो bottle है य normally जितनी भी दो लीटर वाली bottle आपको market में मिलेंगी वो plastic से बनी होती है लेकिन यह इसका plus point है कि जिस range में यह मिलती है जिस price पे यह आती है उस price range में काज का glass का use किया गया है इसका benefit यह होता है कि इसमें जो whisky है उसका जो taste बिलकुल भी change नहीं होगा क्योंकि plastic की एक अपन smell होती है जो whisky की taste को उसके smell को थोड़ा disturb कर देती है लेकिन कांच के case में ऐसा नहीं होता 2000 ml की bottle है जी है यह 2000 ml है इसका क्या meaning है इसका मतलब यह है कि इसमें जो whisky की quantity है यह जो अंदर आप whisky देख रहे हो यह 2000 ml है normally आप जो wine shop से buy करते हो वो 700 ml की होती है तो उससे 2.66 जी हाँ 2.66 गुना जादा whisky आपको इसमें मिलेगी तो इसके benefit क्या है किन लोगों को buy करना चाहिए क्योंकि यह सभी के लिए नहीं है जी हाँ यह नहीं है कि सभी लोग इसको buy करें कुछ special benefits है इसके वो क्या है चलिए जानते है दोस्तों 2.0 वाल petrol प्रिट के एक बोतल से जादा पिएंगे या फिर दो बोतल से पिएंगे ऐसा मैं क्यों कह ह TV कृरह हूं आप देखते हो कि market में अलग अलग quantity की अलग-अलग पैकेजिंग में जो है विसकी मिलती है 108 ml कि भी मिलती है जिसको हम leavy कहते है तीन को 75 ml कि है जिसको हम पूरी home fitt sekali लिटर की मिलती है जो की नॉर्मली स्कॉच विस्की में होता है जो एरपोर्ट में मिलती है बहुत रेर होता है कि वो आपको यहां पे वाइन शॉप्स पे मिले लेकिन दो लिटर वाली आपको इसली बड़ी-बड़ी सीटीज में मिल जाएगी दोस्तों इसमें फाइदा यह होता है कि जैसे कि मैं आपको एक example दे रहा हूं अगर ये मैं चंडी गड़ से buy करता हाला कि मैंने किया नहीं है एक example दे रहा हूं चंडी गड़ से अगर मैं 2 लीटर वाली buy करूं तो वो 1500 से लेके 1600 रुपे तक मिल जाती है अगर मैं 750 ml की bottle buy करूं वो 7500-800 की मिलती है चलिए मानके चलते हैं कि 7500 की मिलती है तो 1500 रुपे में 2 लीटर बनती है और इसमें मिलती है 2 लीटर तो 500 ml जादा मिलेगी 100-200 रुपे आप जादा पे करोगे और आपको जो quantity है वो जादा मिलेगी तो ये एक benefit हो जाता है कि जिस price में 2 bottle आ रही है उसमें तकरीबन 3 bottle के quantity आपको मिले अगर आप भाई ये है कि आप 15-20 दिन के बाद पीते हो तब आपके लिए ये bottle नहीं बनी आपने क्यों इतने पैसे spend करने तब आप 180 ml की या फिर half की तरफ जा सकते हो जो आपका महीना या फिर 15-20 दिन चल जाए लेकिन ये उनके लिए है जो जादा consume करते हैं और इसका एक benefit ये भी है जैसे कि ये कांच की बोतल है और इसको खतम करने के बाद आप काफी अची creativity इसके साथ कर सकते हो कुछ ना कुछ इसके उपर decorate करके इसको काफी अच्छा अपने घर पे सजा सकते हो तो ये इसका एक काफी अच्छा benefit है अब इसके उपर बात आती है कि इसका क्या प्राइज है दोस्तों ये आपको पंजाब में तो मिलेगी नहीं चंडीगड में आपको मिल जाएगी, हर्याना में मिल जाएगी, डेली में मिल जाएगी, गोवा में मिल जाएगी और कई स्टेट्स हैं जहां पे आपको दो लिटर वाली बोतल मिल जाएगी मेरे पास जो information है वो मेरे पास चंडीगड की है मेरे पास हर्याना की है चंडीगड से अगर आप बाय करोगे तो near about 1600, 1650, 1650, 1600 तक आपको दो लिटर वाली बोतल मिल जाएगी लेकिन अगर आप हर्याना से बाय करते हो तो भाई आपको काफी अच्छी डील मिल सकती है मैंने ये बोतल हर्याना से बाय की है पानी पत से वहां से मुझे ये 1400 रुपे की मिली है केवल 1400 रुपीस की टककर सेल्स वहां पे वाइन शोप है काफी अच्छा ग्रुप है वहां से मैंने इसको लिया है और केवल 1400 रुपे में मुझे मिली है जो की एक काफी टकडी डील है मेरे इसाब से बहुत बढ़िया डील है तो 2000 एमेल 1400 रुपे में कोई भी बुरी डील नहीं है जैसे कि आप देख रहे हो नीचे ये बड़ा-बड़ा 2000 एमेल लिखा है और यहां पे सीग्रम्स की ब्रेंडिंग है जैसे कि ये पर्नो रिको कंपनी का प्रड़क्ट है बाकी थोड़ी सी डीटेल्स मैं ब्लेंड स्पराइट के बारे में भी शेयर कर देता हूँ ये जो आप इसका कलर देख रहे हो ये जो रंग देख रहे हो ये नैचुरल नहीं है इसमें अलग से कलर मिलाया गया है ताकि इसको ये रंग मिल सके लेकिन अच्छी बात ये है कि ब्लेंड स्पराइट में बिलकुल भी आटीफिशियल फ्लेवर्स नहीं एड किये गिये जो कि इस प्राइस रेंग में एक काफी अच्छी खूबी है तो दोस्तो ये तो थी आज की वीडियो ब्लेंड स्पराइट की दो लीटर वाली बोटल अगली कौन सी दो लीटर वाली बोटल आप देखना चाते हो मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी मैं उसको कवर करूँ तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जल मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ तिल देन चेर्स पीओ और जीओ